नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका जो भी एंड्रॉयड फ़ोन होगा तो उसमें जो फिंगरप्रिंट सेंसर जो है ना आपका लॉक के लिए वो कैसे ऐड करें। ये देखिए यहाँ पे मेरे फ़ोन पे जो पैटर्न लगा हुआ है, यहाँ पे ये पैटर्न है मेरा ड्रॉ पैटर्न। तो इसमें मैं यहाँ पे मेरा फिंगरप्रिंट सेंसर कैसे ऐड करूँगा। जो फ़ोन में किसी किसी फ़ोन में आगे फ्रंट डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर रहता है और किसी किसी फ़ोन में बैक साइड का, तो दोनों का स्टेप सेम ही है। तो उसको कैसे ऐड करें इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो जाना है आपको सबसे पहले सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद देखिए यहाँ पे आपको सिक्योरिटीज़ में जाना है, लॉक स्क्रीन एंड सिक्योरिटीज़। देखिए यहाँ पे लॉक स्क्रीन यहाँ पे क्लिक किया हुआ है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे मेरा नीचे यहाँ पे आऊँगा तो फिंगरप्रिंट्स का ऑप्शन आएगा, नहीं तो आप यहाँ पे डायरेक्टली आपका जो भी सेटिंग्स ओपन करेंगे वहीं से भी आप सर्च कर सकते हो। मैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट्स पे क्लिक कर देता हूँ, मेरा जो भी पैटर्न या पिन रहेगा वो कंफर्म कर देता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए start scanning with the centre of your finger, तो मेरा जो भी फिंगर है उसको कंटिन्यूस वो फिंगर सेंसर के पास आपको ऐड करते हुए जाना है। तो देखिए यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ, तो ये थोड़ा थोड़ा फिल कर रहा है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे 41% हो गया, 47, ये ऐसे कंप्लीट होते जाएगा। यहाँ पे जैसे 100% यहाँ पे फुल हो जाएगा उसके बाद हमारा फिंगरप्रिंट जो सेंसर है ना ये कम्प्लीटली ऐड हो जाएगा। यहाँ पे देखिए 70% हो गया। इसको कंटिन्यू आपको फिंगर को है ना ऊपर नीचे आगे पीछे से रोटेट करते जाना है, तो थोड़ा थोड़ा वो सेंसर पूरा डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ पे देखिए लगभग हो चुका है हमारा फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पे ऐड। ये देखिए 100% ये और फिंगरप्रिंट एडेड। यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। जैसे डन पे क्लिक कर देंगे तो आपको एक बार फ़ोन को लॉक कर देना वापस। यहाँ पे देखिए अनलॉक के लिए मेरे को फिंगरप्रिंट सेंसर का यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है, तो यहाँ पे मैं फिंगर पे क्लिक कर दूंगा, यहाँ पे मेरा फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरीके से आपका अगर फ़ोन में बैक साइड का फिंगरप्रिंट सेंसर रहेगा या फ्रंट का रहेगा, सेम प्रोसेस है, बस आपको फिंगरप्रिंट प्रॉपरली ऐड कर देना आपके फ़ोन में, तो इससे आपका फिंगरप्रिंट भी अनलॉक हो जाएगा। और अगर फिंगरप्रिंट नहीं ऐड नहीं आप कभी-कभी लगाना चाहते तो आप पैटर्न से भी अनलॉक कर सकते हो। तो दोनों स्टेप यहाँ पे इसके साथ मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।